पहला क्वेश्चन है, विमल शाह द्वारा निर्मित प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, विमल शाह के द्वारा निर्मित प्रसिद्ध जैन मंदिर है वो सिरोही के दिलवाड़ा में स्थित हैं। कहाँ पर हैं? सिरोही जिले के दिलवाड़ा में स्थित है प्रसिद्ध जैन मंदिर, जिसका निर्माण विमल शाह ने साल 1031 ईस्वी में शिल्पकार कीर्तिधर के निर्देशक में इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, संकटग्रस्त प्रजातियों को किस रंग की डेटा बुक में दर्शाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, संकटग्रस्त प्रजातियों को लाल रंग की डेटा बुक में दर्शाया जाता है। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, इन्वेस्ट राजस्थान सम्मेलन 2022 की थीम क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, इन्वेस्ट राजस्थान सम्मेलन 2022 की जो थीम है वो थी कमिटेड एंड डिलीवर्ड। और दोस्तों आपको बता दें कि इन्वेस्ट राजस्थान सम्मेलन है जो 24 और 25 जनवरी 2022 को जयपुर में दो दिवसीय के रूप में इस इन्वेस्ट राजस्थान सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जिसकी जो थीम थी वो थी कमिटेड एंड डिलीवर्ड। अगला नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, टाइगर परियोजना को किस वर्ष शुरू किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, टाइगर परियोजना है जो साल 1973 में शुरू की गई थी। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जैव विविधता संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण रणनीति है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, जैव मंडल रिजर्व है जो जैव विविधता के संरक्षण के लिए एक महत्वपूर्ण रणनीति है। अगला छठा क्वेश्चन है, निम्न राज्यों में से उस राज्यों को चुनिए जिसमें सर्वाधिक संख्या में वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, भारत का मध्य प्रदेश राज्य है जिसमें सर्वाधिक संख्या में वन्य जीव अभ्यारण्य बने हुए हैं। अगला सातवां क्वेश्चन है, निम्न में से मानवों की कौन सी ग्रंथि दो से अधिक हार्मोन स्रावित करती हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, मानवों की पीयूष ग्रंथि है जो दो से अधिक हार्मोनों को स्रावित करती हैं। अगला आठवां नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर की स्थापना वर्ष कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान में प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा निदेशालय जिसकी स्थापना बीकानेर में की गई थी वो है साल उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। किसकी? माध्यमिक शिक्षा निदेशालय जो कहाँ पर स्थापित किया गया है? बीकानेर में, और कब? उन्नीस सौ उनसठ में। नेक्स्ट अगला नौवां क्वेश्चन है, राज्य की पारंपरिक एवं विलुप्त हो रही कलाओं के संरक्षण, खोज एवं संवर्धन करने तथा उनका समन्वित विकास करने के उद्देश्य से स्थापित संस्था कौन सी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राज्य की पारंपरिक एवं विलुप्त हो रही कलाओं को संरक्षण एवं खोज संवर्धन के लिए एक समन्वित विकास के लिए भारतीय लोक कला मंडल जो उदयपुर में स्थित है उसको स्थापित किया गया है।
अगला दसवां क्वेश्चन है, लवण और जल के मिश्रण को पृथक करने की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सहायक नहीं है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, लवण और जल के मिश्रण को पृथक करने की प्रक्रिया में निस्तांतरण है जो एक सहायक नहीं होगा। अगला नेक्स्ट ग्यारहवा क्वेश्चन है, नवंबर 2021 को राजस्थान के किस जिले में मत्स्य उत्सव का आयोजन किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, चौबीस नवंबर साल 2021 को राजस्थान के अलवर जिले में मत्स्य उत्सव का आयोजन किया गया था। अगला नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, राजस्थान स्वतंत्रता संग्राम और विजय सिंह पथिक पुस्तक का विमोचन किसने किया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान के शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला हैं, जिन्होंने बीकानेर जिले में राजस्थान का स्वतंत्रता संग्राम और विजय सिंह पथिक पुस्तक का विमोचन किया था। किसने किया था? डॉक्टर बी डी कल्ला जी ने। अगला नेक्स्ट तेरहवा क्वेश्चन है, बितोड़ा नामक स्थान किससे संबंधित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, बिथोड़ा नामक स्थान है जो अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित एक स्थान है। अगला नेक्स्ट चौदह क्वेश्चन है, मूल कर्तव्यों को किस संशोधन के द्वारा संविधान में शामिल किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, भारतीय संविधान संशोधन बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत मूल कर्तव्य को संविधान में शामिल किया गया था। नेक्स्ट अगला पंद्रहवा क्वेश्चन है, किसी राजस्थानी लोक संस्कृति साहित्य एवं लोक कलाओं में मर्मज्ञ हेतु दो बार पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, कोमल कोठारी हैं, जिनको राजस्थानी लोक संस्कृति साहित्य एवं लोक कलाओं में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने हेतु दो बार पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसको? कोमल कोठारी को। अगला नेक्स्ट सोलह क्वेश्चन है, राजस्थान में बजट 2021-22 में घोषित उड़ान योजना किससे संबंधित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, राजस्थान में बजट 2021 और 22 के घोषित उड़ान योजना है जो महिलाओं और छात्राओं को निःशुल्क सैनिटरी पैड वितरित करने के लिए इस योजना को शुरुआत किया गया था, जिसके लिए राजस्थान सरकार ने बजट में 200 करोड़ रुपए को प्रावधान दिया था। और दोस्तों आपको बता दें कि इस योजना की घोषणा है वो सितंबर 2021 में हुई थी, लेकिन इस योजना को लागू है वो नवंबर 2021 को किया गया था।
नेक्स्ट अगला सत्रहवां क्वेश्चन है, शेखावटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, शेखावटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की जो स्थापना है वो सीकर जिले में की गई थी। कब की गई थी राजकीय संग्रहालय की स्थापना? 28 जून 2006 को, और कहाँ पर? सीकर जिले में। नेक्स्ट अगला अठारहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनावी संबंध विवादों का निपटारा कौन करता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, भारत में राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का निपटारा है वो सर्वोच्च न्यायालय करता है। अगला नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, केंद्र ने मंजूरी दी है कि कोविड नाइन्टीन के कारण मारे गए पत्रकारों के परिजनों के लिए कितनी वित्तीय सहायता दी जाएगी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, केंद्र सरकार की तरफ से 15 मार्च 2021 को घोषणा की गई थी कि पत्रकारों के परिवारों को जिनकी कोविड नाइन्टीन के दौरान मृत्यु हो गई थी उनके परिवार को 5 लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी। नेक्स्ट अगला बीसवां क्वेश्चन है, पौधे में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा निकलता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, पौधों में आवश्यकता से अधिक जल है वो वाष्प उत्सर्जन की प्रक्रिया के द्वारा निकलता है। अगला नेक्स्ट इक्कीसवां क्वेश्चन है, शेखावटी का प्रवेश द्वार या हृदय स्थली किसे कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, शेखावटी का प्रवेश द्वार और हृदय स्थली है जो सीकर जिले को कहा जाता है। और सीकर जिले को सत्रह सौ चौवालीस ईस्वी में राव दौलत सिंह के द्वारा बसाया गया था। जो सीकर है जो जयपुर रियासत का सबसे बड़ा ठिकाना था। कब हुई थी सीकर की स्थापना? सत्रह सौ चौवालीस ईस्वी में। और इस शहर को किसने बसाया था? राव दौलत सिंह ने। अगला नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन है, उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, उच्च रक्तचाप की अवस्था को हाइपरटेंशन कहा जाता है। इसी प्रकार नेक्स्ट चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत में एकल संक्रमणीय मत पद्धति से कौन चुना जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, भारत में एकल संक्रमणीय मत पद्धति से राष्ट्रपति को चुना जाता है। और भारत के राष्ट्रपति में सांसद और विधायक हैं वो मतदान कर सकते हैं। और वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? वो हैं द्रौपदी मुर्मू जी ने। नेक्स्ट अगला पच्चीसवां क्वेश्चन है, एंटीजन एक ऐसा पदार्थ है जो, तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, एंटीजन है जो एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षी के निर्माण को बढ़ावा देता है।
अगला नेक्स्ट छब्बीसवां क्वेश्चन है, जाट वंश का अठारहवीं शताब्दी के मध्य में किन भूभाग पर आधिपत्य था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, जाट वंश का जो अठारहवीं शताब्दी में भरतपुर और धौलपुर भूभाग पर आधिपत्य था। अगला नेक्स्ट सत्ताईसवां क्वेश्चन है, किराड़ू का मंदिर किस जिले में है? तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। ऑप्शन क्या है, बाड़मेर में, चित्तौड़गढ़ में, करौली में या जालोर में। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है जहां पर किराड़ू का मंदिर स्थित है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। अगला नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, अली बख्शी ख्याल कहाँ का प्रसिद्ध है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, अली बख्शी ख्याल है जो अलवर जिले का प्रसिद्ध है। अगला नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भोपाल गैस त्रासदी है जो भारत के मध्य प्रदेश राज्य के भोपाल शहर में 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भयानक औद्योगिक एक दुर्घटना हुई थी और जिस भोपाल गैस त्रासदी में लगभग 8000 लोगों की मौत हुई थी। और दोस्तों ये बता दूं कि ये त्रासदी है जो यूनियन कंबाइंड नामक कंपनी के कारखाने में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस के रिसाव के कारण हुई थी। कब हुई थी भोपाल गैस त्रासदी? वो हुई थी 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। अगला नेक्स्ट उनतीसवां क्वेश्चन है, कृत्रिम जीन का निर्माण किसने किया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, कृत्रिम जीन का निर्माण है वो हरगोविंद खुराना ने किया था। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, सबसे कठोर तत्व कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, सबसे कठोर तत्व है जो हीरा तत्व माना जाता है। नेक्स्ट अगला इकतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान से दूसरे उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान से जगदीप धनखड़ हैं जो भारत के लिए दूसरे राष्ट्रपति बने हैं। और भारत के कौन से राष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़? वो चौदहवें राष्ट्रपति हैं, लेकिन राजस्थान राज्य से ये दूसरे राष्ट्रपति हैं। उससे पहले भैरव सिंह शेखावत हैं, वो भारत के राजस्थान के रहने वाले उपराष्ट्रपति बने थे, जिनका कार्यकाल है वो अगस्त 2002 से लेकर जुलाई 2007 तक रहा था। और अभी दूसरे राजस्थान के रहने वाले जगदीप धनखड़ हैं जो भारत के उपराष्ट्रपति बने हैं, जो राजस्थान के झुंझुनू जिले के संबंधित रहने वाले हैं। अगला नेक्स्ट बत्तीसवां क्वेश्चन है, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, बी सवाल बीकानेर में केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान है वो स्थित है।
अगला नेक्स्ट तैतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में कितने कृषि विश्वविद्यालय हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, राजस्थान में कुल पांच कृषि विश्वविद्यालय हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं, जिन्होंने फरवरी 2022 में राज्य के बजट जारी करते हुए उन्होंने घोषणा की है कि राजस्थान में अब उनतीस नए कृषि विश्वविद्यालय खोले जाएंगे। अगला चौंतीसवां क्वेश्चन है, गोपुरम आकृति के लिए प्रसिद्ध रंगनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, गोपुरम आकृति के लिए प्रसिद्ध रंगनाथ मंदिर है जो अजमेर के पुष्कर में स्थित है, जो एक विष्णु मंदिर है। नेक्स्ट अगला पैंतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन से नृत्य रूप 2010 में यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर सूची में शामिल किया गया? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, राजस्थान का कालबेलिया नृत्य है जिसको साल 2010 में यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर की सूची में शामिल किया गया था। किस नृत्य को? कालबेलिया नृत्य को। और कब किया गया था? साल 2010 को। अगला नेक्स्ट छत्तीस क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य सहकारी भूमि विकास बैंक की स्थापना कब की गई? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, राजस्थान राज्य सहकारी भूमि विकास बैंक की जो स्थापना है वो 26 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को जयपुर में की गई थी। अगला सैंतीसवां क्वेश्चन है, जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद का जो अध्यक्ष है वो जिलाधीश होता है। अगला अड़तीसवां क्वेश्चन है, बाड़मेर जिले में तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर किस लोक देवता से संबंधित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, बाड़मेर जिले के तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर है वो मल्लीनाथ लोक देवता से संबंधित एक प्रसिद्ध मंदिर है। अगला नेक्स्ट उनचालीस क्वेश्चन है, जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की गई? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, साल 1934 में भंवरलाल सराफा की अध्यक्षता में जय नारायण व्यास के द्वारा जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। कब की गई? साल 1934 में। और किसकी अध्यक्षता में? भंवरलाल सराफा की अध्यक्षता में। और जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? वो की थी जय नारायण व्यास ने। नेक्स्ट अगला चालीसवां क्वेश्चन है, भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य है जो चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। और दोस्तों आपको बता दें कि भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य को साल उन्नीस सौ तिरासी में इसे अभ्यारण्य घोषित किया गया था, जो दो सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, एक अभ्यारण्य है राजस्थान का।